हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी का। आज हम बनाएंगे पनीर के पराठे और इसे हम बिल्कुल आसान तरीके से बनाएंगे जिससे आपके पराठे ना फटेंगे ना टूटेंगे, बहुत अच्छे बनेंगे। ऊपर से देखिए ये देखने में कितना यम्मी लग रहा है, ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। और इसे हम कुछ सीक्रेट ingredients के साथ बनाएंगे जिससे आपके पराठे बहुत अच्छे बनेंगे। तो आप एक बार इस तरीके से पराठे बनाकर ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए मैं आपको अंदर से भी दिखा रही हूँ ये पराठे कितने अच्छे बने हैं और अंदर से भी एकदम इसका दोनों पार्ट अलग हो जा रहा है। तो चलिए हम इसे बनाते हैं। तो यहाँ हम लेंगे गेहूं का आटा। आटे में हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, हल्का नमक डालें आप स्वाद अनुसार, और फिर हमें इसे गूंथना है। तो आटे का डो हमें बिल्कुल रोटी के डो जैसा लगाना है, लेकिन गीला नहीं करना है। जिस तरीके से हम आलू के पराठे के डो लगाते हैं ना, उसी तरीके से, बस थोड़ा सख्त होना चाहिए, मतलब ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए। तो देखिए एकदम सॉफ्ट हमने आटा लगाया है, ये बिल्कुल सॉफ्ट है आटा। इसे रखते हैं हम साइड में। और यहाँ हमने लिया है Paneer. Paneer को हमने ये कद्दूकस करने वाला कद्दूकस ले लिया है। आप छोटे बड़े किसी भी साइज के ले सकते हैं। इससे आप करेंगे ना तो आपके जो Paneer एकदम बारीक आएगी और इसमें बिल्कुल भी गांठें नहीं रहेंगी। तो Paneer को कद्दूकस करने से पहले यानी कि घिसने से पहले आप Paneer को ना फ्रिज में रख ले, तो इससे क्या होगा कि ये करना बहुत आसान हो जाएगा। तो यहाँ मैंने कर लिया है, ये देखिए बहुत अच्छे से हो जा रहा है। तो यहाँ मैं सारे Paneer को कर लूँगी। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन पे मुझे कमेंट करें। यहाँ मैंने ajwain ले लिया है, थोड़ा सा kalonji, हरी मिर्च और थोड़ा नमक ले लिया। ये लिया है हमने Maggi मसाला या पास्ता मसाला, आपको जो भी मिल जाए आप वो ले लीजिए। अगर पास्ता मसाला मिल जाता है वो ले लें, या फिर थोड़ा सा Maggi मसाला ले लें एक टीस्पून के बराबर। थोड़ा हम लेंगे प्याज बारीक कटा हुआ और खूब सारी handful धनिया ले लेंगे हम, धनिया पत्ते को बारीक काट के, और इसे करेंगे हम मिक्स। ajwain से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो आप इसमें ज़रूर डालें थोड़ा सा हाथ में घिस के ajwain. ये हमारा Paneer का मसाला रेडी हो गया है। तो हम अपने आटे को लाएंगे और इसकी हमें लोई तोड़नी है। तो थोड़ी बड़ी बड़ी हम लोई तोड़ेंगे। ये देखिए इस तरीके से आप लोई तोड़ लें और इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं होने चाहिए, तो आप इस तरीके से ही तोड़ लें। तो यहाँ मैं सारे आटों के लोई तोड़ लूँगी। आपको ये पराठे बहुत स्वादिष्ट लगेंगे, आप इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए यहाँ मैंने सबको बराबर करके तोड़ लिया है, ना छोटी ना बड़ी, सब एक बराबर है। तो यहाँ आप लोई को हाथों के बीच में ऐसे गोल कर ले अच्छे से, ताकि उसमें कोई क्रैक्स ना रहे। तो सारों को मैं गोल कर लूँगी। पनीर के पराठे खाने में बहुत अच्छे लगते हैं, आप इसे सफ़र के दौरान भी ले जा सकते हैं। इसे बिना सब्जी के खाएं, चाय के साथ खाएं, अचार के साथ खाएं, दही के साथ खाएं, आपको बहुत पसंद आएगी। तो अगर बच्चे खा रहे हो तो इसमें हरी मिर्च ना डालें, और बच्चे नहीं खा रहे बड़े खा रहे तो हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं।
तो यहाँ मैंने लोई तोड़ ली है और सारे पेड़े बना लिए हैं। तो अभी हमें क्या करना है ना, मैंने ये चकला ले लिया जिसमें हम अपना रोटी बेलते हैं। इस लोई को हमें इस तरीके से करना है। देखिए जिस तरीके से मैं कर रही हूँ ना, इस तरीके से करना। और हम इसमें Paneer खूब अच्छे से भरेंगे। पराठों की स्टफिंग आप बहुत अच्छे से करें ताकि एकदम अंदर का भी स्वाद बहुत अच्छा आए। तो इसके लिए हम इसे अच्छे से बेल लेंगे। थोड़ा आप हाथ से इस तरीके से प्रेस कर लें और हल्के हल्के बेलें, पूरा प्रेशर दे के ना बेलें और हाथ से बीच बीच में इस तरीके से करते जाएं। तो सूखा आटा लगा के इस तरीके से आप बेल लें। तो ये देखिए मैंने बेल लिया, आपको बड़ी चाहिए छोटी चाहिए जैसी भी चाहिए आप गोल आकार में बेल लीजिए। तो यहाँ मैंने अच्छे से घुमा घुमा के बेल लिया है। अभी हम इसे सेकेंगे। तो यहाँ मैंने लोहे का तवा लिया है, आप नॉन स्टिक या जिस भी तवे में आप अपने पराठे बनाते हो आप वो तवा ले लीजिए। तवा गर्म हो गया तो मैंने पराठे को रख दिया। पाँच मिनट एकदम लो फ्लेम में सिकने के बाद हम इसे पलट लेंगे। और देखिए इस साइड एकदम थोड़ा हल्का हल्का सीख गया है ना, तो हम क्या करेंगे ना, दूसरे साइड पलट के भी इसी तरह हमें सेकना है। तो ऊपर हम लगाएंगे butter. आप इस पराठे को butter में बना सकते हैं, घी में बना सकते हैं या तेल से बना सकते हैं। जो भी चीज़ में आपको अच्छा लगे आप उस चीज़ से इसे बना सकते हैं। मैं यहाँ butter में बना रही हूँ। और फिर हम एक साइड butter लगा के दूसरी साइड पलट के फिर से butter ले लेंगे। आप ब्रश की सहायता से भी लगा सकते हैं, मैं यहाँ चम्मच से लगा रही हूँ। इस पराठे में butter का स्वाद बहुत अच्छा लगता है, तो आप एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए ब्राउन ब्राउन एकदम स्पॉट आ गया। आप इस पराठे को पलट पलट कर क्रिस्पी होने तक सेक लें और गर्मा गर्म प्लेट में सर्व करें, आपको बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ मैंने अच्छे से प्रेस करते करते इसे सेक लिया है। इस तरीके से प्रेस करेंगे ना तो बहुत अच्छे से क्रिस्पी बनेगी परांठे आपके। तो मैंने सेक लिया है, तो इसे हम छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए, मतलब एक मिनट के लिए उल्टी साइड को, ताकि उस साइड भी अच्छे से सेक जाए। और अब हम क्या करेंगे, इसे फिर से प्रेस करके पलटेंगे। इसे पलट पलट के आपको सेकना है पराठों को। अब हम इसे निकाल लेंगे। यहाँ हमारा ये एक पराठा रेडी है। दूसरे को भी हम इसी तरह से पलट के सेक लेंगे। तो यहाँ रखा हमने पाँच मिनट, फिर पलटा, ऊपर butter लगाएंगे। तो ये देखिए हमारा दोनों साइड से अच्छे से पराठा आप सेकें ताकि एकदम क्रिस्पी और खाने में बहुत टेस्टी आए। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन पे मुझे कमेंट करें और ये पराठा बनाकर ज़रूर इंजॉय करें। Thank you for watching.